कोई भी रोग, कोई भी दुख, कोई भी पीड़ा, बस उस दा समाधान, उस दा इलाज, मंत्रा दे राहीं उंदा सी, ए काल, ए दौर बहुत लंबे समे तक रहे हैं, और चुंके रोग अनेका ने, अनेका तरह दी पीड़ा है, अनेका तरह दी कलकलेश ने, एक एक व्यक्ती हजारां तरह दी पीड़ा दी, पंड़ चुकी फिरदा है, तो एक दोर ऐसा चले आ, मांदरी अग्याए, मंत्री अग्याए, मंत्रा नाल उपचार कर दे रहे हैं, चै अख दुख दी है, चै दाड़दा दुखना है, चै पेटदा दर्द है, चै तरह तरह द्रोग, बिमा हुंदार है, और वक वक मंत्रां दे अपने अपने नाम संद, बिच्छु दे डंग दा मंतर, सप देवी डंग दा मंतर, उजो मंतर सप दी जहर उतार देंदा सी, ती सपनों बेहोश कर देंदा सी, उस मंतर दा ना है गारड़ी मन मंतर, जिस दा जिकर गुरु अरजन अनंत काल तुसद देस्ट इस सपे रहे थै declared है। और कुछ होग और सियाने इस मंतर दी वाकीत रख दे आयने इस मंतर दे जावदे नाहल हो सब पक्ड़ दे रहे थैं और उन्हांदा आजवे ऐसी केन है के सड़ा मंतर एक साल तक ही कम करदा है खास करके फनियर नाग उसनों सी साल तो बाद छोड़ दे और छोड़ दे ये देखे गए ने तो एक गल सपष्ट है के मंतरा दी अपड़ी महमा गुंजार पाके जड़ कोई मंतर दा जाप करदा है उस दे नाल जो तरंगां बन दी है उस दे नाल जो वाइबरेशन बन दी है मनुखदा अपना हिरदा ते अंदोलत होंदा है पर उस मंतर दी उस तरंग दी लपेट दे जड़ा जड़ा आवेगा ओवी अंदोलत होगेगा ओवी परभावत होगेगा और भी प्रभावत होए बिना रहने सकेगा आज भी देखन देचाए बहुत बिक्षु कठे बैठ के मंतर दाजाब कर देने आज भी गुरु घरदिच परंपरा बने हो ये कठे बैठ के कीर्दन करो और गुंजार पा के कीर्दन करो उसनल जो तरंगा बनन गिया हिरदे दी यकसुई दा बाइस बनन गिया मन नो इकागर करन गिया अनन्द परदान करन गिया ते हिरदा इकागर हो जाए मन यकसुई हो जाए अनिका रोग अपने आप रुकसत हो जाँ देने क्योंकि बेश्टर रोग बहुत सारे रोग शरीरिक ना होके मान सिखने है तो खैर एक दोर ऐसा लंगे है जद अजे मनुखनों जड़ी बूटियां दा ग्यान नहीं सी अजे आईरवेदिक आलमे वजूद दिच नहीं आई सी अजे युनानी तिब सामने नहीं प्रगठ होया सी तो इना पश्मी देशां देच वी ते यौरबदी दुनियां देच वी मंत्रां दे राहीं उपचार होंदारे है सूफी फकीर मंत्रां देनाल उपचार कर दे रहने और आज वी देखन दिच ऐसा आउंदारे अगवानिस्तान दे इलाखा पठानिस्तान दे इलाखिच अजवी सप ते बिच्छू दे दर्दनों मंत्रां दे नाल उपचार कीता जन्द है दूर करंडी कोशिश कीती जन्द धे सड़े देश दे च्वी आजवी दारदा दरद कन्नाद दर्द गले पैजाणां टौनसल इतियाद के इननों अपने अपने धंग दे मंत्रां दे जापनाल दूर करंडी कोशिश कीती जन्द है एगल वक्री है के मंत्रा दे उचारन करन वालेच आज उशक्ती नहीं जैसे द्वाईयां ते बहुत अच्छी आवन पर हकीम से अना ना वे नवस्दी पैचान ना वे रोग नो समझ ना सके रोग दा कारन भी उना जान दा वे ते चंगियां तो चंगियां द्वाईयां भी की करन गियां और किमें देवेगा किस मिगदार देच देवेगा इस तरीके नल मंत्रा दी थे अपनी महानता से पर जपन वाला हिर्दा ना वे रसना ना वे उतना उत्षा ना वे उमंग ना वे शर्दा नावे तो उत्वे फिर मंत्र हाली रह जाने और अपना पूरा कम करण देच असमर्थ हो जाने मंत्रां देचों सिर्मोर मंत्र है प्रमात्मा दा नाम जिन्हों गुरुगोविन सिंग जी महराज कें देने नमो मंत्र मंत्रं नमो जन्त्र जन्त्रं हे प्रभु तेरा नाम मंत्रां देचाओं सिर्मोर मंत्र है जन्त्रां देचाओं सिर्मोर जन्तर है कोई भी मंत्र एक रोग नो दूर करेगा पर हे प्रभु तेरा नाम मंत्र ऐसा है सारे रोगानों दूर कर देंदा है सरब रोग का आउखद ना संसार रोगी नामदारू मैल लागे सच बिना गुरुनानक देवजी महराज केंदेने संसार दे सारे रोगान दा इलाज प्रभूदा नाम है नाम हिर्दिच वसके है परम अनन्दित मनुक किसे में दुखी नहीं करेगा पीड़त नहीं करेगा बहुत सारे समाजिक मसले अपने आप हल हो जाँदेने बहुत सारे राजने तक बिखेडे अपने आप हल हो जाँदेने और अनेका शरीर एक रोग शरीर देचो निकल जाँदेने मन दे स्वस्त हों दे हाँ चारों पासे जो वाता वरण बन दा है वो स्वस्त बन दा है तंद्रुस्त बन दा है महान बन दा है तो एक बड़ा सुंदर उदारण दिता है गुरु अरजन देव जी महराज ने दसन बिहून भुयंगं मंत्रं गारडी निवारं जैसे शपेरा गारडी मंत्र दा जाब करके सपनों दंदां तो बिना कर देंदै और सपदी जहर उतार देंदै इस मंत्र दा नाम गारडी मंत्र एक उदारं बियाद उपारन संतन नानक लबद कर्मने विलेही संत जन ऐसे ने जो प्रमात्मा दे नाम मंत्र दा जाब करके अपने जीवन दिचों विकारां दी जहर कड़ देंदै जिंदगी दिचों सारी जहर नो निकाल के परेश उड़ जिवन दिच जहर की है जीवन दिच क्रोध एक जहर है लोब एक जहर है आंकार एक जहर है मोव एक जहर है काम सीमा तो वदे हाया जहर है अती करोधी अती कामी अती हंकारी मनुख अती जह्रीला उन्दर है अती जह्रीला उदी दृष्टी देच भी जहर टपकेगी उदे बोला देच भी जहर प्रगट होगेगा उदे उठ देयां बैठ देयां जीडियां तरंगां भी उसने श्रीर चो निकलन गियां वातावरन नो दूशत करन गियां अपेतर करन गियां क्योंकि जहरी ला है प्रभू मंतर दे जापनाल इस जहर अमरित बन जान दी मैं लागर बेरे हैं भुयंगा बिख अमरित बसे एक संगा जहर ते अमरित भी कोई बहुत बड़ी दूरी नहीं है प्रोसी ने निक्टवर्थी ने हो गुजरिया इस सदी दा बड़ा प्रसित दार्शनिक उर्दू दा शायर डॉक्टर महम्मद इकबाल ओ कहिंगा है जो जहरे हला हल है वो ही अमरित है नादा हाँ मालूम नहीं तुझको अंदाज है पीने के इती पीनदा धंग है अगर किसे नो पीनदा धंग आगे है तो अमरित है ते जे पीनदा धंग नहीं आया तो जहर है जो जहरे हला हल है वो ही अमरित है नादां ए नादां जो जहर हला हल है संखिया है ये अमरित है फरक सिर्फ इतना है कि तिरी कुल पीन दा धंग होना चाहिए कर जीवन दा धंग होवे जिन्दगी अम्रित है पर जीवन धंग नहीं तो जीवन जहर है वरचन धंग होवे तो पदार्थ अम्रित ने पर वरतन दा धंग नहीं तो पदार्थ भी जहर ने रहन दा धंग होवे तो परवार अम्रित है पर रहन ते सेहन दा धंग नहीं आया तो परवार भी जहर बन सकता है संसार भी जो है जहर बन सकता है गल सारी ये ढंग दी युक्ती दी जैसे गन्य दिछ प्रभू ने बड़ा रस पाया है मिठा अंगूरा दिछ स्वाद है रस है संत्रा मिठा है पर इन्हों त्रका के शराब बनाई जा सकती है तो शराबती कोड़ी है मिठा कोड़ा हो गया मिठा कोड़तन देश तबदील हो गया तो जिए मिठा कोड़ा हो सकता है तो कोड़े नो मिठा भी कीता जा सकता है संखिया अती कोड़ा अती कोड़ा पर वैद लोग मार के ज़द उसनों कुष्ता बना लें देने तो बड़ा कारामद हो जाना है सपदी जहर दियां भी दवाईयां बन दियाने और अनेका रोगां दिच उन्हां दा उपचार हों दा है तिस जहर दवाई बन गई है धंग हो गई है अगर धंग नहीं तो दवाईवी जहर बन जाएगी जो जहर हला हल है वो ही अमरत है नादा मालूम नहीं तुझको अन्दाज हैं पीने के इती पीनदा धंग है जिसनों आ जाए अमरत है जिनों धंग नहीं आया तो जहर है